राजस्तान इंडिया का सबसे बढ़ा प्रदेश जहां की राजिकी अंदास पूरे दुनिया को भाता है कैसर एक्सपेंसी पैलेसेस, हिस्ट्री, फोर्ट और लाजबाब खाना सभी को इस प्रदेश में आने के लिए आकर्शित करता है इस प्रदेश के एक तरफ है घने अबादी और दूसरी तरफ रेथ है यह प्रदेश अपने आप पे एक बहतरीन प्रदेश है जहां पे साल भर बाहर के दिशों से हजारों पडियाटक घूमने के लिए आते है यहाँ पे मौजुद एक पहले स्पोर्ट इतिहास के पन्नों से आज तक लोगों का आकर्शिन का केंद्र बना हुआ है यहाँ के जन्र संक्या करीब 8 करोर के आस पास है यहाँ के मुखे भाशा है मरवारी और आज के वीडियो में हम लोग जानेगे रजिस्तान के अंदर टॉप 5 सिटिस के बारे में जो ना सिर्फ इस प्रदेश के बलकी देश में भी अलग एक प्रिचीति रखता है लेकिन उससे पहले चैनल पर अगर आप नहीं हो तो सब्सक्रेब करके बेर आइकोन को दबाए ताकि आने वाले लेटिस सब्डेट हमेशा आपको मिलता रहे इस वीडिस में नमबर पाँच पर है अजमेर अजमेर रजिस्तान का पाँच बास सबसे बना शहर है शहर का नाम पहले अजमेर उथा बाद में ये चेंज करके अजमेर रखा गया है इस शहर में हिंदू और मुस्लिम पपुलेशन जादा है जहाप एक परफिक्ट समागम दिखने के लिए मिलता है अजमेर का अपना एक प्योरिटी है मतलब की पवित्रता है इस पवित्रता के लिए इसे भारत का मका याफी धर्मनगर नाम से भी जाना जाता है इस शहर की प्रतिश्टता अजह राजा ने किया था ये शहर कॉमर्शियल सेंटर हुआ करता था काफी सारे रिज़न के बज़े से आज मेर को राजस्तान का दिल और जान भी कहा जाता है इस लिस्ट में नमबर 4 पार है जैसल मेर राजस्तान के बरे शहर के लिस्ट में जैसल मेर 4 नमबर पर आते हैं और ये शहर राजस्तान का एक पॉपुलर शहर भी है और यहां के आबादी करीब 8 लाग के आसपास जैसल मेर को हवेलियों की नगरी नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहां पे कैसारे छोटे अरबरे मिलाके हवेलिया है जो बहुत ही पॉपुलर भी है जिसे देखने के लिए हाजारों पडियाटक यहां पे आते हैं जब सुरज की रशनी इन हवेलियों पर पड़ती है तो यह साब हवेली सोने की तारा चमकने लगती है और इसलिए जैसल मेर को स्वरन नगरी नाम से भी बुलाया जाता है और इन सब के भजय से यह शहर भारत की किसी भी शहर के मुकाबिले बिल्कुल अलगर खास है यहां पे ट्रू रजस्तानी कल्चर को और साथ में यहां की कला इन पलेसल के माध्यम से सामने आया है रजस्तान आने पे जैसल में ज़रूर विजित करे इस लिस में तीसरे नमर पर है उदयपूर उदयपूर सिर्फ रजस्तान का ही नहीं बलकि पूरे इंडिया में एक अलग परचिती बनाया है उदयपूर रजस्तान का तीसरां सबसे बढ़ा और पॉपुलस स्रीडी है उदेपूर शहर में बहुत सारी जीले मौजुदे इसलिए उदेपूर को City of Lake नाम से भी जाना जाता है सैलानी के लिए भी ये एक फेमा सिर्डी है महारणा उदेशिंग दुआरा उदेपूर शहर को बसाया गया था उन्होंने बहुत लगन और प्यार से इस शहर को बसाया था जो आज इस शहर को देखके पता चलता है इस लिस्ट में नमबर दो पर है जोदपूर रज़स्तान के दूसरा सबसे महरतुपूर और बना शहर है जोदपूर और यहां के आवादी करीब 15 लाग के आस पास है उदेपूर में जात और मकान नीले रंके हैं इसलिए उदेपूर को नीला शहर भी कहा जाता है रज़स्तान में जैपूर के बाद उदेपूरी सबसे जादा जने संख्या बाला शहर है पडियाटकों के लिए भी ये शहर दूसरा सबसे पसंदिदा शहर है यहां पे मौझूद पैलेसेस, फोर्ट, मंदीर, वर्ट फेमास है लिस में नमबर वान पर है जाइपूर इंडियान स्टेट रजस्तान जैसे बरे प्रदेश का राजज़दानी है जाइपूर जो की इंडिया का वन अब दा बेस्ट पॉपुलर्स मेट्रोबटन सिटी है यहां पे इंडरस्ट्री, शॉपिंग मॉल, आईटी हाब मौझूद है दुनिया का most extensive hotel palaces भी यहां पे मौझूद है यहां पे मौझूद हवा मेहल जैसे palaces परियोटोकों के लिए पहला पसंद है यह शह स्मार्ट सिटी प्रज़ट के अंदर भी आते हैं यह रजस्तान का सबसे बरहा शहर भी है जो 484.6 km एरिया पर फैला हुआ है और यहां के आबादी करीब 24 लाग से भी जादा है और population के हिसाब से यह इंडिया का तेंट most populous city है इन सब के अलाब और एक शहर है जो top 5 cities के लिस्ट में नहीं है लेकिन इंडिया में बहुती फेमास है कोटा जो की एक educational hub है और पूरे देश के हैरे कोने से students यहां पर पढ़नने के लिए आते है और अप अलब से एक वीडियो देखना चाते हो तो मुझे कॉमेंट पे ज़रू बताए और इन सब के अलाब आभी रजस्तान में बिकानीर, उशकर, चीतरगर, अलवार, बूंदी जैसे शहर भी शामिल है उमीद करतो हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आए प्लिस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें और चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं क्या तो क्या कर रहे हो यार जल्दी सब्सक्राइब ला बटन दबाओ, क्योंकि मैं हमेशा आप लोग लिए ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लेका रहता हूँ तो चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, जै हिंद, जै भारत